गाइस आप देख रहे हैं peepoye, मैं हूं आकाश। आज बात करेंगे ऐसी तुच्छ मानसिकता की जिसके चलते हुए पीटा जा रहा है किसको? भगवान के रूप को। आप बोलेंगे आकाश भाई ये पिछले जमाने की पुरानी बातें हो गई हैं। नहीं, उस भगवान के पास जिस भगवान के पास रोते हुए, डरते हुए, कांपते हुए हम पहुंच जाते हैं जब भी हमारे किसी बच्चे को कुछ होता है, जब भी हमारे किसी बड़े बूढ़े को कुछ होता है, किसी को हार्ट स्ट्रोक आता है, कभी बच्चा पैदा होने वाला होता है, किसी को कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई गंभीर चोट लग जाती है, कोई सदमे में आ जाता है। हर इमरजेंसी में हम इसी के पास जाते हैं, इसी भगवान के रूप के पास में जाते हैं। जो हमारी संस्कृति हमें सिखाती थी वो सब हम लगता है भूल गए, क्योंकि हम लोग एजुकेटेड हो गए हैं, पढ़ लिख गए हैं, हम लोगों के दिमाग विकसित हो गए हैं, ये विकसित हुए हैं हमारे दिमाग। कभी किसी जूनियर डॉक्टर को मारना क्योंकि आपके घर में किसी की जान चली गई और वो जूनियर डॉक्टर उसको बचा ना पाया। कभी किसी ऐसी महिला जो कि एक मदर भी है एक चार साल के बच्चे की, उसको बोलना कि आपका हमारे अपार्टमेंट में आना रिस्की है, जबकि वो COVID वार्ड में भी नहीं काम कर रही, वो जा रही है उस हॉस्पिटल में जहां COVID वार्ड है, उसी को अपने अपार्टमेंट अपनी सोसाइटी में आने से मना करना। और जब किसी आपके सगे को या आपको खुद को COVID हो जाए तो उन्हीं लोगों से उसी हॉस्पिटल में जाकर धमकाना, अपने पैसे की गरज दिखाना कि भाई हमारा ट्रीटमेंट प्रायोरिटी पे होना चाहिए और कैसे आपके पास बेड नहीं है, कैसे आपके पास ऑक्सीजन नहीं है, मुझे पता बिल्कुल नेचुरल है। गुस्से में आना, आवेश में आना, जब आपका कोई सगा, जब आपके कोई घर का जा रहा हो तो आपकी जिंदगी बिल्कुल ऊपर से नीचे आ जाती है। आपको गुस्सा ही नहीं, आप छटपटाते हो और उस छटपटाहट में, उस गुस्से में आप कुछ भी कर जाते हो, अंडरस्टूड। पर एक और बात समझनी पड़ेगी हमें कि कहीं ना कहीं उस डाल को ही काट रहे हैं जिस डाल पे हम बैठे हुए हैं। ऐसे यंग doctors को, यंग मेडिकल स्टूडेंट्स को, लोग जो अभी डॉक्टर बनना चाहते हैं, उन लोगों को डीमोटिवेट कर रहे हैं कि भाई नहीं, ये नोबल काम नहीं रहा, अब तो यहां मारा जाएगा, पीटा जाएगा। क्योंकि लोग तो ये समझ बैठे कि आपके पास है जादू की छड़ी और आप वो जादू की छड़ी घुमाएंगे और सारे लोग ठीक हो जाएंगे। हम लोग ये नहीं समझ पाते कि एक डॉक्टर और एक हॉस्पिटल दोनों डिफरेंट हैं। एक एम्प्लॉय जो कि एक मेडिकल स्टूडेंट हो सकता है, एक नर्स हो सकती है, एक डॉक्टर हो सकता है, और एक हॉस्पिटल जिसका काम है प्रॉफिट कमाना, वो अलग है। ये दोनों अलग हैं। हर एक इंसान जो पढ़ लिख के डॉक्टर बनता है वो बहुत मेहनत करता है और उसके बाद जब ये डॉक्टर का पेशा अपनाता है तो ना कभी दिन होता है ना कभी रात होती है। पर जब doctors पैसा कमाते हैं तो हमें लगता है क्यों भाई doctors पैसा क्यों कमाएं, वो तो एक अच्छा काम कर रहे हैं, तो अच्छा काम करने के लिए पैसे नहीं, और जो गलत काम कर रहे हैं उसमें पैसा कमाओ, वाह।
बड़े दोहरे मापदंड है हमारे। गाइस आपको क्या पता है इंडिया बहुत पीछे है about total investment of their GDP into health infrastructure. और ये अभी नहीं, सालों से, डेकेड से ये देखा जा रहा है कि हेल्थ एक्सपेंडिचर की जब बात आती है तो सबसे पीछे होता है इंडिया। इनफैक्ट बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका से भी पीछे है, बस पाकिस्तान, नेपाल से आगे है। और US, Japan, France, Italy, UK, इनकी तो बात छोड़ ही दो। ये डेटा जो आप देख रहे हैं इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कितना पीछे है भारत। और ऐसे सोचिए कि अगर हम अपने हेल्थ infrastructure पे इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली ऑक्सीजन कहां से आएगी, हॉस्पिटल बेड्स कहां से आएंगे, doctors कहां से आएंगे। और doctors कम है, उल्टा उनको मार भी रहे हैं हम, तो और कम होंगे। और ये doctor strike पे चले गए तो सबको नानी याद आ जाएगी। आपने कभी सोचा है कि क्यों एक हॉस्पिटल बेड पर ten thousand people, which is one of the lowest in all the OECD countries, all the BRICS countries, इतना पीछे क्यों है भारत? एक साल, एक साल हमारे पास था अपने को प्रिपेयर करने के लिए। हमने वैक्सीन पे बड़ा अच्छा काम किया, पर हमने अपने infrastructure पे क्या काम किया? माना कि स्टेट्स के पास है रिस्पॉन्सिबिलिटी, बट क्यों हम लोग सब मिलके हेल्थ infrastructure पे ध्यान नहीं दे रहे हैं? प्रॉब्लम वहां है, प्रॉब्लम doctors की नहीं है। मैं समझता हूं कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स लूट रहे हैं, पर वो लूट क्यों रहे हैं? Because हमारे पब्लिक हॉस्पिटल्स इतने ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। अगर पब्लिक हॉस्पिटल्स अच्छे होते, अगर पब्लिक हॉस्पिटल्स में सारी फैसिलिटीज होती, सारे ट्रीटमेंट्स अवेलेबल होते, doctors होते, हॉस्पिटल बेड्स होते, तो जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स है ना, वो कॉम्पिटिशन के चलते आपको लूट नहीं सकते थे,
ये लीजिए और लीजिए, सारे पैसे ले लीजिए। मेरी मेरी बच्ची को उसकी मां से मिला सकते हैं आप एक बार?
लुक मिस्टर, ये एक हॉस्पिटल है, please don't create a nuisance.
Shut up!
इधर के यही रूल्स हैं। अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम है तो बाजू में सरकारी अस्पताल है, वहां पे जाइए।
अपनी मनमानी नहीं कर सकते थे। प्रॉब्लम वहां है। तो हम सवाल सही उठा रहे हैं, हम कदम सही उठा रहे हैं क्या? किनको मार रहे हैं हम? उन लोगों को जो काम कर रहे हैं, जबकि हमें क्वेश्चंस पूछने चाहिए अपने infrastructure पे। It's it's a pure demand and supply concept. और हर हॉस्पिटल भी डिपेंडेंट है पूरे infrastructure पे कि कहां से सप्लाईज आ रही हैं, कहां से ऑक्सीजन आ रही है, कहां से मेडिसिन आ रही हैं, कहां से ट्रीटमेंट्स आ रहे हैं, कहां से doctors आ रहे हैं, कहां से इक्विपमेंट आ रहे हैं। जब अपस्ट्रीम ही खराब है तो हॉस्पिटल तो लूट मचाएगा ही ना। जब पब्लिक infrastructure में एक्सपेंडिचर ही नहीं हो रहा तो हॉस्पिटल्स जो प्राइवेट हैं वो तो लूट मचाएंगे ना। तो सवाल किससे पूछने चाहिए? गुस्सा किसको दिखाना चाहिए? उसको जो फ्रंटलाइन पे काम कर रहा है अपने को रिस्क में डाल के। अरे कितने लोग तो घर में बैठे बैठे डर ही रहे हैं बस न्यूज सुन के, और ये लोग हॉस्पिटल्स में काम कर रहे हैं। कुछ लोग वैक्सीन्स लगा रहे हैं, कुछ लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग जो COVID वार्ड में हैं, इमेजिन उनका। और फिर हम ऐसे लोगों को मना करते हैं कि आप सोसाइटी में मत आओ, अपार्टमेंट में मत आओ, क्योंकि आप उस हॉस्पिटल में काम करते हो जहां COVID वार्ड है। वाह यार, कैसे हम फिजिकल वायलेंस कर बैठते हैं यार, वो चीज कैसे कर बैठते हैं।
I think we all citizens should make sure अगर ऐसा कोई भी इंसिडेंट होता है तो जो ये कर रहा है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए और ऐसी सजा मिलनी चाहिए कि सब लोगों को एक मैसेज मिले। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कितने सावधान हैं यार। फर्स्ट वेव के बाद हमने क्या सीखा? जैसे ही लॉकडाउन खुला पागलों की तरह बॉलीवुड वाले फिल्मों की शूटिंग कर रहे हैं, टीवी वाले बिना मास्क के घूम रहे हैं, कई ऐसे यूट्यूबर इन्फ्लुएंसर मास्क के बिना घूम रहे हैं। क्या इन्फ्लुएंस है ये? रैलीज हो रही हैं बड़ी बड़ी, उसमें लोग जा रहे हैं। अरे पॉलिटिशियंस को छोड़ो, तुम क्यों जा रहे हो उन रैलीज में, ये बताओ। मार्केटों में भगदड़ मची हुई है और फिर कहते हो कि हॉस्पिटल बेड्स नहीं है, जब आपको पता है कि तुम्हारे देश की क्या हालत है, तुम्हारे देश में कितने करप्शन है, फिर तुम ऐसे केयरलेस क्यों होते हो, लापरवाह क्यों होते हो? तो गलती किसकी, तुम्हारी या उस डॉक्टर की जिसको तुम पीट रहे हो, जो कि अपने को रिस्क में डाल के वहां हॉस्पिटल में खड़ा है, कोविड पेशेंट का ट्रीटमेंट कर रहा है। There's so many doctors who have died, more than 400, so many in Delhi. ये रिपोर्ट देखिए। तो क्या तुम ही मर रहे हो, वो doctors नहीं मर रहे? उनके घर में कोई नहीं है, उनके माता पिता नहीं, उनके बच्चे नहीं है। तुमने क्या किया किसकी हेल्प करने के लिए? जो लोग मार रहे हैं doctors को, उन्होंने क्या किया था किसी की हेल्प करने के लिए और कितने सावधान थे वो, मैं ये पूछना चाहूंगा। कभी भी किसी को इसलिए वोट किया क्योंकि उसके मैनिफेस्टो में हेल्थ infrastructure पे फोकस है? कभी देखा भी? एज अ सिटीजन कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते भी हो या जस्ट अपने गुस्से को निकालते और मारते पीटते हो? मैं समझता हूं जब कोई जाता है अपना तो बहुत गुस्सा आता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम मार पिटाई करें, खुद क्रिमिनल बन जाएं। ये लास्ट चीज है जो हम चाहते हैं इस वक्त। हमें हेल्थ infrastructure और स्ट्रॉन्ग करना है, हमें doctors को मार के उनको भगाना नहीं है कि सारे जाओ। इंडिया में तो ऐसे ही होता है, जाओ यूएस ही जाओ, जैसे कितने लोग भाग जाते हैं, इसलिए जाते हैं ना क्योंकि हमारी country में होता ही ऐसा है। एक बात बताओ, जब कोई सोल्जर, जब कोई दुश्मन को हरा ना पाए और वो दुश्मन कब्जा कर ले हमारी चौकी पे, तो क्या उस सोल्जर को ही मारना शुरू कर देंगे? भाई तूने दुश्मन को आने दिया, उस सोल्जर ने तो अपना बेस्ट किया था ना यार। और अगर हमारी इंडियन डिफेंस सर्विसेज इतना स्पेंड ही नहीं कर रही कि उस सोल्जर को ढंग की राइफल मिलती, तो इसमें सोल्जर की गलती है या उस इंसान की जो डिसाइड कर रहा है कि क्या इक्विपमेंट आना चाहिए था और कितना फोकस होना चाहिए था कि कितनी क्वालिटी का इक्विपमेंट हो, उस चौकी पे कितने लोग तैनात हो। और उस चौकी पे 10 राइफल्स की जरूरत थी और 10 soldiers की जरूरत थी और वहां बस 2 थे, तो गलती किसकी है, सोल्जर की? सही सवाल उठाओ कि पब्लिक हेल्थ infrastructure पे कौन सा स्टेट पीछे, कौन सा स्टेट आगे है और क्या उसको करना चाहिए। आप अपने अपने स्टेट में ही कर सकते हैं। Guys, you can use my tweet to start this chain, to ask the right questions to all the state governments, क्योंकि उनके हाथ में ही है स्पेंड करना हेल्थ infrastructure पे। और जितने पब्लिक हॉस्पिटल्स आएंगे उतनी ही प्राइवेट हॉस्पिटल्स की मनमानी कम होगी। गाइस बी सेफ, because शुरुआत आपके केयरफुल रहने से ही होगी। कुछ और ना करो, अगर आप अपने को सेफ रखेंगे तो ये भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा। गाइस मैं ऐसे रिएक्शंस लाता रहूंगा, मैं चेंज को लाने की कोशिश करता रहूंगा। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जरूर जुड़ें, support करें। आपके कोई सजेशंस हैं, आपकी कोई queries हैं तो ज़रूर आप लिख सकते हैं मुझे ईमेल करके hello@peepoye.com पे। गाइज अगर आप चाहते हैं इस चैनल पे आप सच का सामना करते रहें तो आप सब्सक्राइब करें, इन वीडियोस को शेयर करें और हमें मोटिवेट करें, एंकरेज करें। Thank you so much for giving the opportunity to me to be the voice. There's so many doctors who contacted me, and thank you so much for having trust in me, and thank you so much for having patience.
शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम, जय हिंद, cheers and good bye.